Good morning everybody. Last class में हम लोग ये टॉपिक डिस्कस कर रहे थे separating the component of a mixture okay और इस टॉपिक में हम लोग डिफरेंट टाइप के टेक्निक्स हम लोगों ने देखा कि इस टेक्निक को यूज़ करके कैसे हम लोग डिफरेंट टाइप ऑफ मिक्सचर को हम लोग बिल्कुल भी सेपरेट कर सकते हैं, जो कि था decantation, filtration, evaporation, magnetic separation और क्रोमेटोग्राफी ओके। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कुछ और अलग टाइप के सेपरेटिंग टेक्निक्स ओके। तो आज मैं जो डिस्कस करने वाला हूँ सबसे पहले सेपरेटिंग टेक्निक, वो मिलेगा आपको पेज नंबर ट्वेंटी में, ठीक है, और जिसका नाम है सेपरेटिंग फनल। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बिल्कुल भी आपको यहाँ मिल जाएगा सेपरेटिंग फनल और उसका स्ट्रक्चर ही है, ठीक है। तो मैं ये आपको बताता हूँ कि सेपरेटिंग फनल क्या है, ठीक है, और ये काम कैसे करता है और इसको हम लोग कब यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हम लोग आज हम लोग देखते हैं, ये हमारा सेपरेट होगा six number okay, six number. इस टेक्निक का नाम है separating funnel, separating funnel, separating funnel okay. तो जैसा कि आप इसका स्ट्रक्चर बुक में देख सकते हो, लेकिन मैं फिर भी आपको बना लेता हूँ, ठीक है। तो ये सेपरेटिंग फनल जो होता है वो बिल्कुल इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है। इसके ऊपर का पार्ट काफ़ी वाइड होता है, इसके ऊपर का पार्ट काफ़ी ज़्यादा वाइड होता है, ठीक है, और नीचे का पार्ट जो है वो शार्प होते जाता है और फिर वो एक ऐसे एक थिन पाइप शेप में कन्वर्ट हो जाता है। और यहाँ पे नीचे में देखोगे कि यहाँ के पास एक स्टॉपर रहता है, स्टॉपर, और यहाँ पे एक वल्व होता है ताकि इसको हम रोटेट करके जब चाहें इसको खोल सकें। और ये लास्ट पार्ट इसका यहाँ पास ऐसे, ओके। तो सबसे पहले सेपरेटिंग फनल को हम लोग यूज़ कब करते हैं ये मुझे जानना होगा। तो सेपरेटिंग फनल को हम लोग तब यूज़ करते हैं जब आपके पास दो जो आ, कोई भी दो आपके पास जो लिक्विड है वो आपस में इमिसिबल है। इमिसिबल मतलब कि अगर वो प्रॉपर तरीके से अगर आपस में मिक्सअप नहीं होते हैं तो उस टाइप के मिक्सचर को सेपरेट करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं सेपरेटिंग फनल, ठीक है। जैसे आप एग्जांपल ले लो, मैं यहाँ पे लिखता हूँ एग्जांपल। अगर आप ऑयल लेते हो, oil plus water plus water, oil plus water, तो जब अगर आप वो ऑयल और वाटर को अगर एक साथ मिक्स करते हो तो आप देखते हो कि ऑयल जो होता है वो वाटर के साथ बिल्कुल भी मिक्सअप नहीं होता है, इसलिए क्योंकि ऑयल का जो डेंसिटी होता है वाटर के डेंसिटी से कम होता है, ठीक है। तो ये आपस में कभी मिक्सअप नहीं होंगे। आप कभी भी देखोगे आपके पास घर में जो भी ऑयल है उसको वाटर में आप मिक्स करो, देखो कभी प्रॉपरली मिक्स नहीं होंगे। तो अगर ऑयल और वाटर का अगर ऑयल और वाटर अगर एक साथ अगर एक कंटेनर में आ चुके हैं, आप उसको सेपरेट करना चाहते हो तो बिल्कुल हम लोग सेपरेटिंग फनल को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। कैसे करेंगे? तो वो जो सॉल्यूशन है जिसमें आपने वाटर को और ऑयल को एक साथ रख दिया था, अब उस कंटेनर से आप इस सॉल्यूशन को सीधा इस सेपरेटिंग फनल में डालोगे, ठीक है। तो वाटर जो होता है वो थोड़ा हेवी होता है, उसका डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो वो देखोगे वो आपको बिल्कुल भी इस सेपरेटिंग फनल में डाउनवर्ड की तरफ होगा और ऑयल जो होता है वो बिल्कुल कैसा होता है, लाइट होता है। तो ऑयल अगर लाइट है तो आप देखोगे कि ऑयल जो है वो सेपरेटिंग फनल में बिल्कुल भी कहाँ पे होगा, ऊपर में होगा, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे जो आपका जो स्टॉपर है, जो स्टॉपर है, मैं इसको लिख देता हूँ, स्टॉप कॉर्क इसका नाम होता है, stop cork, stop cork, stop cork, okay. तो यहाँ पे ये पार्ट आपके लिए ऑयल है, ऑयल है, और ये आपके लिए क्या है, वाटर है, वाटर है, ठीक है। अब इस नॉब को ओपन करोगे, ठीक है, आप नीचे में यहाँ एक कंटेनर रख सकते हो, तो नॉब को आप धीरे धीरे ओपन करोगे तो वाटर जो है वो धीरे धीरे करके इसमें देखोगे इस कंटेनर में आके फिल होने लगेगा और ये वाटर का लेवल नीचे आने लगेगा, ऑयल का नीचे ऑयल का भी लेवल नीचे आने लगेगा। तो ऑयल जब बिल्कुल यहाँ पास पहुँच जाए, जस्ट इसके नेक के पास पहुँच जाए, तो आप स्टॉपर को स्टॉपर को बंद कर दो। जब स्टॉपर को बंद कर दोगे तो इसके ऊपर वाले पार्ट में सिर्फ क्या रहेगा, सिर्फ और सिर्फ ऑयल रहेगा और वाटर तो नीचे के पार्ट निकल चुका है। तो हम लोग यूज़ करते हैं सेपरेटिंग फनल कब, जब कोई भी दो लिक्विड आपस में मिसिबल नहीं होते, मतलब आपस में मिक्स नहीं हो सकते तब। ओके, now next जो सेपरे, सेपरेशन टेक्निक हम लोग यूज़ करने वाले हैं, सेपरेशन टेक्निक यूज़ करने वाले हैं, ठीक है, और मैं आपको बताता हूँ। ये इसका जो नाम है, इसका नाम है सेंट्रीफ्यूगेशन। आपको मिल जाएगा ये पेज नंबर ट्वेंटी में आप देखोगे, ट्वेंटी में आपको देखोगे थर्ड वर्ड जो है, सेकंड या थर्ड वर्ड सेंट्रीफ्यूगेशन, ठीक है। तो ये हमारा होगा सेवेंथ टेक्निक, सेवेंथ टेक्निक होगा सेंट्रीफ्यूगेशन, सेंट्रीफ्यूगेशन, ओके। तो ये सेंट्रीफ्यूगेशन हम लोग कब यूज़ करते हैं, पहले आप ये देखो। इसमें दो अलग-अलग, ये सेपरेटिंग फनल में जो दो अलग-अलग लिक्विड्स थे वो आपस में इमिसिबल थे और दोनों का डेंसिटी बिल्कुल अलग-अलग था, ओके। लेकिन सेंट्रीफ्यूगेशन में अगर कोई भी दो लिक्विड अगर आपस में मिक्स हो गए हैं, कोई भी दो लिक्विड अगर आपस में मिक्स हो गए हैं लेकिन उनका डेंसिटी बिल्कुल अलग है, अगर उनका डेंसिटी अलग है तो हम लोग यूज़ करते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड, ओके। तो सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड में क्या होता है कि हमारे पास एक, एक मशीन होता है इस टाइप से, है ना, और इसके बीच में आपने देखा होगा जो आपके घर में मिक्सर टाइप का जो मशीन होता है ये, तो इसमें हम लोग जो भी जो मिक्सचर है, जैसे कि हम लोग इसको यूज़ करते हैं ज़्यादातर मिल्क, मिल्क के लिए, मिल्क के लिए, क्योंकि मिल्क में आपको पता है कि मिल्क में आपको बटर भी होता है, मिल्क में बटर भी होता है, क्रीम भी होता है, तो आप चाहोगे तो उस मिल्क से क्रीम को या बटर को बिल्कुल अलग कर सकते हो, है ना। तो हम लोग उस केस में यूज़ करते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन। तो इसको हम लोग एक मशीन में डालते हैं और इस मशीन में बीच में रोलर होता है, ये लगातार ऐसे स्पन करते रहता है, घूमते रहता है, ओके। तो जब ये घूमते रहेगा तो होगा क्या, आप देखोगे जिसका भी डेंसिटी लाइट होगा, जिसका डेंसिटी लाइट होगा वो ऊपर की तरफ आ जाएगा और जिसका डेंसिटी कम होगा, कम होगा वो ऊपर आ जाएगा और इसका डेंसिटी ज़्यादा होगा वो नीचे आ जाएगा। तो सिंपल सी बात है कि अगर मिल्क में आपको पता है कि मिल्क में आपके पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इसमें वाटर भी होता है, इसमें आपके पास बटर भी होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, है ना। तो जब आप इसको यूज़ करोगे, जब आप इसको यूज़ करोगे तो देखोगे क्या कि जब ये मशीन ऐसे राउंड अप होता रहेगा तो जो भी इसके पास जो बटर का फॉर्मेशन होगा वो बटर जो है इस मशीन के बिल्कुल टॉप में पार्ट में आ जाएगा, क्योंकि बटर जो होता है उसका जो डेंसिटी होता है वाटर के डेंसिटी से काफ़ी कम होता है। तो बटर जो है वो देखोगे इस मशीन के बिल्कुल भी टॉप में आ जाएगा और जो मिल्क का जो वाटर पार्ट होगा वो बिल्कुल भी नीचे के पार्ट आ जाएगा। तो सेंट्रीफ्यूगेशन हम लोग कब यूज़ करते हैं, जब कोई भी दो लिक्विड आपस में मिक्स हो चुके हैं लेकिन उनका डेंसिटी डिफरेंट है। If density of two liquid are different, different है ना, इसको हम लोग का यूज़ करते हैं जब कोई भी दो लिक्विड अगर आपस में मिक्स हो चुके हैं और उनका डेंसिटी अगर, अगर अलग-अलग है तो हम लोग इसमें यूज़ करते हैं। तो इसका एग्जाम्पल जो है हम लोग इसको यूज़ करते हैं to separate the butter, to separate the butter from the milk, है ना। तो इसमें हम लोग मिल्क से हम लोग क्या करते हैं, मिल्क से हम लोग बटर निकाल लेते हैं, मिल्क से हम लोग बटर को निकालने के लिए काम आता है, है ना। या फिर आपने देखा होगा इसका और भी क्या एप्लीकेशन, बहुत सिंपल सा एप्लीकेशन आपने देखा होगा, घर में जो वॉशिंग मशीन होता है तो वॉशिंग मशीन में जो ड्रायर वाला, ड्रायर वाला जो पार्ट होता है तो हम लोग क्या करते हैं उसमें क्लोथ डालते हैं और वो एकदम बिल्कुल तेज़ी से स्पन करता है, घूमता है ना। तो सेंट्रीफ्यूगेशन का जो मशीन होता है वो भी बिल्कुल वैसे ही है, है ना। तो वो बिल्कुल तेज़ी से घूमता है। तो अगर उसमें आपने अगर क्लोथ को डाला, वेट क्लोथ को डाला, तो वो तेज़ी से घूमता है। तो आप देखोगे जो वाटर ड्रॉपलेट्स हैं वो बिल्कुल आउट, आउटसाइड बिल्कुल देखोगे, आउटर की तरफ बिल्कुल देखोगे इधर भागता है, और वो जो है स्पन करते करते जो वाटर है वो बिल्कुल भी, अ, क्लोथ से डिटैच हो जाता है, अलग हो जाता है, और जो आपका क्लोथ है वो बिल्कुल भी ड्राई अप हो जाता है, है ना। तो वो जो टेक्निक है उसको हम लोग बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन। तो बेसिकली आपको याद रखना है कि सेंट्रीफ्यूगेशन हम लोग कब यूज़ करते हैं, जब कोई भी दो लिक्विड अगर आपस में मिक्स हो चुके हैं लेकिन उनका डेंसिटी बिल्कुल भी डिफरेंट है तो हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये मैंने एक दो एग्जांपल आपको बताया कि हम लोग मिल्क से बटर अलग कर सकते हैं या हम लोग जो घर में क्लोथ ड्राई करते हैं उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। अब जो नेक्स्ट मैं टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ में वो है, हम्म, नेक्स्ट जो सेपरेशन टेक्निक है उसका नाम है क्रिस्टलाइजेशन। उसका नाम है क्रिस्टलाइजेशन और ये पेज नंबर आपको मिल जाएगा 23 में। पेज नंबर 23 में आप आओगे, यहाँ पे देखो वर्ड लिखा हुआ है क्रिस्टलाइजेशन। तो हमारे लिए जो एट्थ, हमारे लिए जो एट्थ नंबर है वो है क्रिस्टलाइजेशन, क्रिस्टलाइजेशन, ठीक है। तो ये देखो हम लोग कब यूज़ करते हैं, ठीक है। तो क्रिस्टलाइजेशन आप कह सकते हो कि क्रिस्टलाइजेशन जो है वो एक्चुअल में एडवांस वर्जन है आपका इवोपोरेशन का। ये कह सकते हो एक तरह से आपको एडवांस वर्जन है किसका, इवोपोरेशन का।
इवोपोरेशन का इवोपोरेशन का ये एडवांस वर्जन। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, जब मैं इस चीज़ को पूरा एक्सप्लेन करूँगा तो आप अच्छे से समझ जाओगे। ओके, देखो तो क्रिस्टलाइजेशन में हम लोगों को, जैसे देखो इवोपोरेशन में क्या होता था कि सपोज करो कि आपने शुगर को, शुगर को वाटर में डिसॉल्व कर दिया और अब वापस से आपको अगर शुगर चाहिए होगा तो आप क्या करते हो, उसको पूरा गर्म करते हो और गर्म करने के बाद जो आपका जो वाटर होता है वो बिल्कुल भी इवोपोरेट कर जाता है और आपके पास कंटेनर, कंटेनर में सिर्फ क्या बचता है, शुगर बचता है, है ना। लेकिन वहाँ पे जो शुगर आपको मिलता है वो बिल्कुल भी पाउडर के फॉर्म में मिलेगा, ठीक है। लेकिन क्रिस्टलाइजेशन एक ऐसा मेथड होता है कि जिसमें जो, जो सब्सटेंस को मैं निकालना चाहता हूँ बाय the separation technique, वो मेरे को क्रिस्टल के फॉर्म में मिलता है, क्रिस्टल के फॉर्म में, ठीक है। तो हम लोग इसको यूज़ कैसे करते हैं तो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो उसको यूज़ करने के लिए हम लोग लेते हैं कॉपर सल्फेट लेते हैं, क्योंकि कॉपर सल्फेट जो होता है वो एक तरह का कोई भी सॉल्ट आप ले सकते हो। तो यहाँ पे हम एक सॉल्ट लेते हैं, एक सॉल्ट, और वो सॉल्ट लेते हैं copper sulphate C U S O four, इसका नाम होता है कॉपर सल्फेट। ओके, तो ये जो सब्सटेंस है ये आपके लिए बिल्कुल भी कॉपर सल्फेट है। और हम लोग इसको कैसे अलग, पहले इसको हम लोग कैसे इसको मिक्स करेंगे और फिर कैसे इसको हम लोग, अ, अलग करेंगे, मैं आपको एक एक करके पूरा डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। देखो तो सबसे पहले आप एक कंटेनर लो, ठीक है, एक कंटेनर लो और इस कंटेनर में आपके पास पूरा एकदम वाटर फिल है, वाटर है, वाटर है, ठीक है, वाटर है। अब इसमें आप कॉपर सल्फेट को डाल दो, ठीक है, कॉपर सल्फेट को डाल दो। कॉपर सल्फेट जो होता है इसका कलर होता है बिल्कुल ब्लू, ब्लू कलर का ये सब्सटेंस होता है। तो जैसे आप ब्लू कलर के सब्सटेंस को इसमें डिसॉल्व करोगे, डिसॉल्व करोगे तो देखोगे क्या, ये जो पूरा वाटर का कलर क्या हो चुका है, बिल्कुल ब्लू हो चुका है, बिल्कुल ब्लू हो चुका है, ठीक है। अब ब्लू का, अब इसके बाद आपको क्या करना होगा कि ये जो आपने इसको अच्छे से डिसॉल्व करके रख दिया है, ठीक है, अब इसको आप थोड़ा, अ, फिल्टर कर लो। अब इसको फिल्टर कर लो, तो फिल्टर करने से क्या होगा, फिल्टर करने से क्या होगा, जो भी इसमें इम्प्योरिटीज़ हैं वो तो आप निकाल लोगे, लेकिन अभी भी कॉपर सल्फेट इसमें बिल्कुल भी क्या है, डिसॉल्व है। तो उसको फिल्ट्रेशन करके आप इसमें जो भी इम्प्योरिटीज़, जो बड़े-बड़े पार्टिकल्स हैं वो निकाल सकते हो। ओके, अब इस सब्सटेंस को मुझे करना क्या है कि ये जो मेरे पास, अ, ये जो कंटेनर है इससे मैं ट्रांसफ़र कर लूँगा एक दूसरे कंटेनर में, ठीक है। फिल्ट्रेशन के बाद, आफ्टर फिल्ट्रेशन मैं इसको ट्रांसफ़र कर रहा हूँ दूसरे कंटेनर में, ठीक है। और अभी भी मेरे पास बिल्कुल यही सॉल्यूशन है, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है, ठीक है। अब मैं इसको नीचे से एक बर्नर से, एक बर्नर से, एक बर्नर से मैं इसे हीट करता हूँ, ठीक है। और इसे बहुत ज़्यादा हीट करने की ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ा सा हीट करो ताकि ये बढ़िया से वार्म अप हो जाए, अच्छे से गर्म हो जाए, ठीक है। और अगर ये एक बार गर्म हो गया, ठीक है, आप इसको पूरा हीट कर रहे हैं, इसको हीट कर रहे हैं, इस सॉल्यूशन को पूरा हीट कर रहे हैं, ठीक है। जब ये पूरा हीट हो चुका है, हीट करने के बाद आप इसको छोड़ दो ऐसे ही, ठीक है। हीट करने के बाद मतलब जब ये थोड़ा गर्म हो जाएगा, फिर उसके बाद इस कंटेनर को आप बिल्कुल ऐसे ही छोड़ दो, स्टेबल छोड़ दो, अनडिस्टर्ब, इसको फिर डिस्टर्ब नहीं करना है। जब आप इसको ऐसे ही छोड़ोगे तो आप देखोगे क्या, ये फिगर मैं यहाँ से यहाँ तक ले गया। अब इसके बाद यहाँ देखो नीचे का पार्ट, जब इसको आपने थोड़ा हीट कर लिया तो आपके पास ये जो कंटेनर है इस कंटेनर में देखोगे क्या कि आपके पास ये जो कॉपर सल्फेट थे उसके छोटे-छोटे, छोटे-छोटे आपको क्यूब्स दिखना स्टार्ट हो जाएंगे, छोटे-छोटे क्यूब्स स्टार्ट हो जाएंगे दिखना, ठीक है। और ध्यान इसमें ये रखना है कि इसको आपको बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना है, बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना है, ठीक है। तो आप देखोगे यहाँ पे बिल्कुल छोटे-छोटे आपको क्यूब्स मिलेंगे, आप छोटे-छोटे क्यूब्स मिलेंगे। और बाकी उसके बाद और जो यहाँ बचेंगे वो सिर्फ वाटर होंगे। अब इसको आप टिल्ट करके, टिल्ट करके, डिकेंट करके जितना भी वाटर है वो बाहर पोर करके निकाल दोगे, तो पोर करके निकाल दोगे तो उसके बाद सिर्फ इस कंटेनर में आपके पास क्या बचेंगे, कॉपर सल्फेट के सिर्फ क्रिस्टल बचेंगे, जो कि एकदम प्योरेस्ट फॉर्म में होंगे, जो कि एकदम प्योरेस्ट फॉर्म में होंगे, ठीक है। तो मैं बात कर रहा था कि इवोपोरेशन से क्रिस्टलाइजेशन जो है वो ज़्यादा बेटर मेथड है और ये एडवांस मेथड है। क्यों, मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। देखो तो पहले ये प्रोसेस हुआ, फिर से मैं बता देता हूँ, ठीक है। मेरे पास वाटर था, उसमें मैंने कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन को डाला, कुछ और इम्प्योरिटीज़ भी डाला, उसको अच्छे से मिक्सअप कर दिया। एक बार उसको फिल्टर किया, फिल्टर करने से क्या हुआ, जो बड़े पार्टिकल्स थे वो बिल्कुल सेपरेट हो चुके हैं, ठीक है। उसके बाद इस सॉल्यूशन को मैं थोड़ा हीट करता हूँ। इस सॉल्यूशन को हीट करने के बाद मैं इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे स्टेबल छोड़ देता हूँ, ठीक है। कुछ समय के तक मैं जब उसे स्टेबल छोड़ दूंगा, बिल्कुल भी अनडिस्टर्ब, ठीक है, तो आप देखोगे क्या, यहाँ पे कॉपर सल्फेट के छोटे-छोटे क्यूब्स आपको दिखने स्टार्ट हो जाएंगे और वो बिल्कुल क्रिस्टल्स होंगे कॉपर सल्फेट के, ओके। और जब इसको फिर डिकेंट कर दोगे तो जितने भी इसे मड वर्ड पार्टिकल्स हैं वो सारे बिल्कुल भी पोर आउट होकर बाहर निकल जाएंगे और आपको इस कंटेनर में सिर्फ और सिर्फ कॉपर सल्फेट मिलेगा, ठीक है। तो क्रिस्टलाइजेशन इवोपोरेशन से बेटर मेथड क्यों है, मैं आपको बताता हूँ। इसके पीछे बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। सो सबसे पहला रीज़न मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जो रीज़न है, आपको इवोपोरेशन में बहुत ज़्यादा हीट सप्लाई करना पड़ता है, मतलब उसको तब तक गर्म करते रहना पड़ता है जब तक कि वाटर जो है वो सारा इ-, जो वाटर जो है वो सारा इवोपोरेट कर जाए और लास्ट में सिर्फ इसमें क्या बचने चाहिए, शुगर या सॉल्ट जो भी डिजॉल्व किया वो मिलने चाहिए। तो इसका मतलब इवोपोरेशन जो होता है, evaporation need more heat, more heat than crystallization, है ना। सबसे पहले तो आपको इवोपोरेशन में बहुत ज़्यादा हीट सप्लाई करना पड़ता है कंपेयर टू the crystallisation, क्योंकि क्रिस्टलाइजेशन में हम थोड़ा सा सिर्फ उसको हीट सप्लाई करते हैं ताकि वो सॉल्यूशन एक बार गर्म हो जाए, ओके। सेकंड इसका क्या बेनिफिट है मैं आपको बता रहा हूँ। देखो इसमें बहुत सारे ऐसे इम्प्योरिटीज़ रहते हैं इवोपोरेशन के केस में कि वो तो आपको जब उसको आप हीट कर रहे हो इवोपोरेशन के केस में तो वो तो बिल्कुल भी आप देखोगे कि वो बिल्कुल भी इवोपोरेट नहीं होंगे। अगर कुछ सैंड पार्टिकल्स हैं, कुछ और डस्ट है, तो वो हीट करने में तो इवोपोरेट नहीं करेंगे। तो लास्ट में आप देखोगे कि उस जहाँ पे, अ, सारा जब इवोपोरेट हो जाएगा तो आपके पास जो सॉल्ट बचेगा उसके साथ वो मड पार्टिकल्स, डस्ट पार्टिकल्स या फिर, अ, स-, अ, जो भी आप कह सकते हो इम्प्योरिटीज़ है वो तो उसके साथ मिक्सअप रहेगा। लेकिन क्रिस्टलाइजेशन मेथड में ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि जो भी सॉल्यूशन होता है पहले तो हमने उसे, अ, फिल्टर, अ, फिल्टर कर लिया था, और फिल्टर करने के बाद जो बड़े पार्टिकल्स हैं वो तो निकल गए थे, लेकिन छोटे पार्टिकल्स जो थे वो लास्ट में डिकैंट करके, ऐसे मैंने पोर किया था ना, तो डिकैंट करके वो भी बाहर निकल चुके हैं। तो बाहर निकल चुके हैं, इसका मतलब क्रिस्टलाइजेशन में जो आपको सब्सटेंस मिलता है, जो भी आपका, अ, कह सकते हो सॉल्वेंट है, वो सॉरी सॉल्यूट जो है वो एकदम प्योरेस्ट फॉर्म में मिलता है और उसमें बिल्कुल भी इम्प्योरिटीज़ नहीं होते हैं, है ना। तो आप इसमें कह सकते हो, अ, उम, impurities impurities are not present in crystallization. Impurities are not present in crystallization, but it is present in evaporation. Evaporation, evaporation में वो प्रेजेंट रह जाता है, क्यों? क्योंकि वो बिल्कुल भी इवेपोरेट नहीं हो पाते हैं, ठीक है। और थर्ड इंपॉर्टेंट क्या है कि इवोपोरेशन के केस में आप इस सॉल्यूशन को बहुत ज़्यादा हीट करते हो, ओवर हीट करते हो, तो ओवर हीट करने से क्या होता है कि जो भी इसमें पार्टिकल्स हैं, मतलब जो भी आपके पास सॉलिड पार्टिकल्स हैं, मतलब शुगर पार्टिकल्स हैं, वो बिल्कुल भी चार्ज हो जाते हैं, क्योंकि ओवर हीट करने से कोई भी सब्सटेंस बिल्कुल भी चार्ज हो जाता है, ठीक है। और चार्ज के बारे में मैं आपको चैप्टर नंबर थर्ड में बहुत अच्छे से बताऊँगा, ठीक है। तो अभी आप ये समझो कि कुछ कुछ जो सब्सटेंस होते हैं उसको ओवर हीट करने से क्या होता है, वो बिल्कुल भी चार्ज हो जाएँगे। हम्म, मैं इसको लिखता हूँ, हम्म, solid, solid particles will be charged in case of, case of evaporation, evaporation, but not in crystallization, crystallization, है ना। तो जो पार्टिकल्स होते हैं वो इवोपोरेशन के केस में क्या होंगे, चार्ज होंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा हीट सप्लाई करोगे पार्टिकल्स जो होते हैं वो बिल्कुल भी चार्ज हो जाते हैं, लेकिन इ-, अ, लेकिन क्रिस्टलाइजेशन में बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता है। तो ये जो पॉइंट्स मैंने आपको जो बेनिफिट्स बताए कि क्रिस्टलाइजेशन क्यों बेटर है इवोपोरेशन से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बिल्कुल आपके बुक में, अ, बहुत अच्छे से आप दिया है। आप चाहो तो आप बुक में भी देख सकते हो, पेज नंबर 23 आप कंसल्ट करोगे तो यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे पेज नंबर 23 में यहाँ पे पॉइंट वाइज करके देखो यहाँ लिखा हुआ है, some solid decompose, uh, decompose और some like sugar में get charge on heating to dryness, यही मैंने आपको जस्ट अभी लास्ट पॉइंट डिस्कस किया। और some impurities may remain dissolve in the solution even after the filtration on the evaporation, this contaminate the solid. मतलब इवोपोरेशन के केस में जो आपका सॉलिड है वो प्रेजेंट रह जाता है और वो पूरे सॉलिड को बिल्कुल भी इम्प्योर बना देता है, लेकिन क्रिस्टलाइजेशन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट, उम, सेपरेशन टेक्निक्स थे, कुछ और सेपरेशन टेक्निक्स है, इसको मैं डिस्कस करूंगा नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.